हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राकेश और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सभी का बैंक में खाता ज़रूर होगा। तो दोस्तों आपको ATM कार्ड मिल चुका होगा। तो दोस्तों आपने नया ATM कार्ड लिया है और आप उसे चालू नहीं कर पाते। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ATM कार्ड को कैसे चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे हमारे आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ATM कार्ड को मशीन के अंदर डाल दीजिए और थोड़ा इंतज़ार कीजिए। अब आपके सामने कुछ ही देर में ग्रीन पिन बटन ऑप्शन आएगा। अब जनरेट ओटीपी बटन को दबाना है और अपने खाता संख्या डाल लेना है दोस्तों, अकाउंट नंबर। अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको प्रेस इफ़ करेक्ट पर क्लिक करना है और कुछ देर इंतज़ार करना है। Your transaction is being processed. अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा दोस्तों। ओटीपी उसी नंबर पर आएगा जिसमें आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है। अब आपको कार्ड को स्वाइप करके वापस डाल देना है, थोड़ा देर वेट करना है। Your transaction is being processed दोबारा बताएगा, थोड़ा सा वेट करना है। अब आपको फिर से वही प्रोसेस करना है, ग्रीन पिन और वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपको अपना अकाउंट नंबर डाल लेना है दोस्तों, खाता संख्या दोबारा से, और प्रेस इफ करेक्ट पर क्लिक करना है वापस और अपना वो ओटीपी डाल देना है दोस्तों। ओटीपी डालने के बाद फिर से प्रेस इफ करेक्ट पर क्लिक करना है। और तो दोस्तों your transaction is being process, थोड़ा सा प्रोसेस चलता रहा है दोस्तों। थोड़ा सा इंतज़ार करने के बाद आपको पिन लगा लेना है दोस्तों, जो आपको याद रहे और किसी को भी पता ना रहे, आसान सा। और तीसरे नंबर के बटन पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है और फिर से अपना पिन कन्फर्म करना है दोस्तों। कन्फर्म करने के बाद हमका your transaction is being process, थोड़ा सा वो वेट फिर से करना है। अब ये आ गए दोस्तों, देखिए thank you for using Diamond ATM। तो दोस्तों इस तरह से अपना ATM अकाउंट जनरेट। तो इसी तरह के हमारे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन कॉल पे प्रेस करके रख लेना, जिससे हमारे आने वाली वीडियो अब तक पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।